100 Q series का आपके पास 60th question आई है आप sin x plus cos x upon under sin 2 x को integrate करेंगे हम इस question को उस formative ले जाएंगे जहांपर हम इसे easily integrate कर सकते हैं एक छोटी सी trick एप्लाई करेंगे तो आप समयने कोशिश करेंगे आप let i equal to pi by 6 ये pi by 3 sin x plus cos x upon under root sin 2 x है आपके पास question ये आपके पास dx है देखिए यहाँ पर drometer में एक छोटी स्ट्रिक एप्लाई करिए drometer में आप plus 1 और minus 1 करिए ये बात आप उच्छी तेरे ध्यान रखने पड़ेगे आप इसे लिख सकते हो i equal to pi by 6 to pi by 3 ये आपके पास sin x plus cos x है upon under root plus 1 minus 1 प्लस 1 minus 1 plus sin 2 x इस question को आप इस तरह से लिख रहे हैं ये dx आएगा इस 1 को आप edit रहने दीजिए और इस 1 की जगे इस 1 की जगे पर आप sin x plus cos x लिखिए तब आपके पास i हो जाएगा pi by 6 to pi by 3 sin x plus cos x upon under root ये बन एजित रहेगा minus bracket लगा लिजिए आप यहाँ पर इस बन की जगे पर आप sin x plus cos x लिख सकते हैं आपने minus common ले लिया है तो ये minus का नमर हो जाएगा और इस sin 2x ये आप 2 sin x cos x लिखिए ये 2 sin x और cos x bracket बंद कर दीजिए आप और ये आपके पास dx रहेगा आप ये देख रहे हो ये a square plus b square minus 2ab है ये a minus b का whole square है आप इसे लिख सकते हो i equal to pi by 6 to pi by 3 आपके पास है sin x plus cos x upon under root 1 minus देखिए आप इसे sin x plus cos x sorry sin x minus cos x का whole square लिखिए लिखिए हो पर मेरी सलाई ये है का आप इसे cos x minus sin x का whole square लिखिए हमेशा है ये आपके इस तरह के format square लिखिए हो तो cos x minus sin x का whole square लिखिए क्या लिखिए आप इसे cos x minus sin x whole square और ये आपके पास क्या रहेगा dx रहेगा अब आप इसका इसमें सब्ट्विट कर सकते हो आप cos x minus sin x को t मान लिजिए let cos x minus sin x equal to t जब आप इसे t मानने हो तो आप इसे differentiate करोगे cos x से differentiate आएगा आएगा आपके पास minus sin x minus cos x और ये आपके पास dx equal to आएगा आपके पास dt आप minus common लिजिए तो आप लिखेंगे sin x plus cos x dx equal to आपके पास dt आएगा आप minus से multiply आएगा नहीं तो यहां से minus अट जाएगा और आप यहां पर minus लगा लेंगे इस तरह इसी से लिख सकते हो तो sin x plus cos x dx यह है आप क्या रख पाएगे minus dt रख पाएगे इन दोनों नमबरों की जगए पर आप minus dt रखेंगे जब आप question t format में ले जा रहा है तो आपको यह limit भी change करने पड़ेगी limit का exchange करेंगे आप लिखेंगे when x equal to यह limit x के लिए थी x equal to pi by 6 है तो t equal to क्या होगा t हमारे पास क्या था cos x minus sin x cos x की जगवापर pi by 6 पूट करिए cos pi by 6 minus क्या होगा sin pi by 6 होगा हम limit change करते हैं तो इस value को यहां पर पूट करते है x की जगवापर तो t की value आ जाएगी cos pi by 6 cos pi by 6 आपके पास होता है root 3 upon 2 और sin pi by 6 आपके पास 1 upon 2 होता है इस तरह से आप t की value निकाल पाएगे तो t equal to आपके पास आजाएगा root 3 minus 1 upon 2 यह आपके पास t की value आई यह lower limit आईए आपके पास अपर limit क्या होगी जब आपके पास x equal to pi by 3 है x equal to pi by 3 आपके पूट करिए minus यह पूट करिए तो sin pi by 3 आपके पास होता है root 3 by 2 तब आपके पास t की जो value आएगी वो 1 minus root 3 upon 2 आएगी यह आपके पास lower limit है और यह आपके पास upper limit है आप खुलासे से copy कर लिजिए और इस question को हम t की format करेंगे हमारे पास आई होगा आपके पास lower limit है root 3 minus 1 upon 2 root 3 minus 1 upon 2 upper limit है आपके पास 1 minus root 3 upon 2 यह 1 upon under root 1 minus इसको अपने t माना है तो 1 minus t करो जाएगा और sin x plus cos x dx इएगा पर आप minus dt रखेंगे तो यह आपके पास minus t square हो जाएगा और यह आपके पास minus dt आएगा i equal to आपके पास हो जाएगा आप minus बाहर कर लें यह आपके पास under root 3 minus 1 upon 2 और यह 1 minus root 3 upon 2 और यह आपके पास 1 upon under root 1 minus t square dt अब आप यहाँ पर एक फर्मुलाई अप्लाई कर सकते हो under root a square minus x square आपके पास एक standard result है यूज इस फर्मुला integrate 1 upon under root of a square minus x square dx इसका integration आपके पास sin inverse x upon a यह आपके पास एक standard form है 1 upon under root a square minus x square dx sin inverse x upon a आप इसे इस फर्मुलाई को इसमें अप्लाई करिए तो आपके पास क्या आएगा i equal to minus आपके पास बाहर है इसको integrate करेंगे तो यह आएगा आपके पास sin inverse t upon 1 तो खाली sin inverse t आएगा आपके पास upper limit है 1 minus root 3 upon 2 और lower limit है आपके पास root 3 minus 1 upon 2 अब इसमें आप upper limit पूट करेंगे t की जगा पर यह नमबर पूट करेंगे minus 50 की जगा आप यह नमबर पूट करेंगे t की जगा पहले upper limit पूट करें आपके पास i होगा minus यह आएगा आपके पास sin inverse 1 minus root 3 upon 2 आपने t की जगा पर यह नमबर पूट किया है minus 50 की जगा पर यह नमबर पूट करेंगे तो यह आपके पास आएगा sin inverse root 3 minus 1 upon 2 यह नमबर आएगा इसे थोड़ा सा आगे solve कर लिजे आप आप इसे लिख सकते हो i equal to minus sin inverse 1 minus root 3 upon 2 और यह आपके पास plus हो जाएगा आप इसे लिखेंगे sin inverse root 3 minus 1 upon 2 आप ऐसा लिख सकते हो एक छोटी सी बात यहाँ पर apply करिए देखे आप यह जानते हो minus sin inverse x जो है वो sin inverse minus x होता है हम इस reality को यह use करेंगे यहाँ पर जो minus है आप इसे अंदर ले जाएगे तो यह minus का हो जाएगा और यह number plus का हो जाएगा तो आप इसे लिख सकते हो i equal to sin inverse root 3 minus 1 upon 2 plus sin inverse root 3 minus 1 upon 2 यह number आएगा आपने क्या किया यह minus आप अंदर ले जाएगे तो यह minus हो जाएगा और यह plus हो जाएगा हम इसे reality को apply कर रहे हैं हम इन दोरों नमबरों को add कर सकते हैं हमारे पास i equal to क्या होगा i equal to होगा 2 sin inverse under root 3 minus 1 upon 2 यह आपका एक correct answer है इस तरह कोशनों को में इस तरह solve कर सकते हैं आप इसे copy कर लिजिए कर दो के दώρα नमंप चत्राव झात्राव कर बदेन कर दो कर दो कर दो झाल झाल